अस्सलाम वालेकुम और reviews pk में खुशामदीद। मेरा नाम मीर है और दोस्तों आज हमारे पास चैनल पे एक बिल्कुल ही नया ब्रांड आया है, नाम है ZTE। अगर आप टेक पे नजर रखते हैं तो आपने ZTE का नाम जरूर सुना होगा। ये एक चाइनीज कंपनी है जिसे चाइनीज गवर्नमेंट की भी बैकिंग हासिल है। This company is partly owned by the Chinese government. तो भैया इसे बिल्कुल भी हल्का ना लेना। ZTE का इस वक्त 160 ममालिक में फुटप्रिंट है, यानी कि इनके पास दुनिया की एक चौथाई पॉपुलेशन का एक्सेस है। फोन्स के अलावा ZTE is known for 5G technology, optical transmission, data, telecommunications और मोडम्स वगैरह। लेकिन ऑब्वियसली यहाँ reviews pk पे आप लोग इंटरेस्टेड हैं फोन्स में, तो आपने शायद नूबिया फोन्स के बारे में सुना हो, वो भी ZTE के ही फोन्स हैं और गेमर्स ने इनके रेड मैजिक फोन्स के बारे में भी जरूर सुना होगा। खैर, यह पॉजिटिव बात यह है कि ZTE अब ऑफिशियली Pakistan में लॉन्च हो चुका है। इन्होंने यहाँ लोकल मैन्युफैक्चरिंग का प्लांट भी लगा लिया है। तो इंशाल्लाह अब आने वाले वक्त में हम लोग मोबाइल फोन्स के बीच में ज़्यादा कंपटीशन भी देखेंगे और मुझे उम्मीद है कि इससे कंज्यूमर्स को at the end of the day फ़ायदा होगा। हमारे आज की वीडियो का सेंटर ऑफ अटेंशन है ZTE Blade V50 Design, जो कि ZTE का लोअर मिड रेंज या फिर बजट प्राइस पॉइंट का फ़ोन है। Pakistan में इसका एक ही वेरिएंट लॉन्च हुआ है, आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ, और इसकी रिटेल प्राइस तो चौंतीस हज़ार है, लेकिन ZTE ने रमज़ान के लिए एक स्पेशल डिस्काउंट दिया है पूरे पाँच हज़ार रुपए का। तो इस वक्त ये फ़ोन आपको उनतीस हज़ार का मिल जाएगा। तो अब जल्दी से करते हैं इसे अनबॉक्स। और बॉक्स खोलते ही सबसे ऊपर ये फोल्डर है जिसमें एक सिम इजेक्टर टूल है, यूजर मैनुअल है और ये वारंटी कार्ड है। ये फ़ोन एक साल की वारंटी के साथ आता है। साथ में एक स्क्रीन प्रोटेक्टर है जो कि आपको खुद अप्लाई करना होगा, यहाँ कोई प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं है। और आखिर में है ये टीपीयू केस जो कि फ्लेक्सिबल और ट्रांसपेरेंट है, बेसिकली सिलिकॉन टाइप का मटेरियल का है। आगे बढ़े तो ये रहा हमारा ZTE Blade V50 design का हैंडसेट। इसे ज़रा रैपर से निकालते हैं तो चेक करें। I think इस फोन की सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करेंगे वो है इसकी ग्लास बैक। अब जहाँ तक मुझे पता है यहाँ कोई गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन तो नहीं है, लेकिन इस प्राइस पॉइंट पे हमें ग्लास बैक वाले फोन्स बहुत ही रेयरली कभी दिखते हैं। खैर Design पे आगे चल के बात करेंगे, पहले जरा बॉक्स के बाकी कंटेंट्स देख लेते हैं। तो फोन के साथ एक हैंड्स फ्री हेडसेट आता है और साढ़े बाईस वाट की फास्ट Charging पावर ब्रिक और केबल आती है। और अब आ जाओ इस फोन की Design पे, तो ये ZTE Blade V50 Design हमारे पास इस डायमंड ब्लैक कलर में आया है और ये फ़ोन सनराइज वायलेट और बीच ग्रीन में भी अवेलेबल है। अमूमन इस तीस हज़ार वाले प्राइस पॉइंट पे हम प्लास्टिक के फ़ोन्स देखते हैं, तो यहाँ इसकी ग्लास बैक की वजह से ये खासा प्रीमियम महसूस हो रहा है। अब यहाँ ऑब्वियसली ऐसे ग्लॉसी Designs का एक डाउनसाइड होता है कि इस पे फिंगरप्रिंट्स बहुत ज़्यादा आते हैं, खासकर ऐसे डार्क कलर्स में। तो अगर आपको इस फ़ोन का थोड़ा सा लाइटर कलर मिल रहा हो तो ज़्यादा उसको प्रेफर कीजिएगा, क्योंकि लाइट कलर्स में फिंगरप्रिंट्स कम दिखते हैं। लेकिन at the end of the day ग्लास की अपनी बात है। उनकी पूरी Design बॉक्सी है, बैक भी फ्लैट है और फ्रेम भी। Design वाइज काफ़ी मिनिमलिस्टिक किस्म का फ़ोन है। बस यहाँ थोड़ा सा हिंट ऑफ स्प्लैश है इस कैमरा मॉड्यूल में, जहाँ हमें ये प्रिज्म कलर्स वाला इफेक्ट दिखता है। अगर फिजिकल डायमेंशंस की बात करें तो 207 ग्राम के साथ इस फोन में थोड़ा वजन भी है और 8.3 मिलीमीटर के साथ ये कोई ज़्यादा स्लिम भी नहीं है। इस फोन की डेफिनेटली हाथ में एक प्रेजेंस है। बटन प्लेसमेंट और पोर्ट्स देखें तो साइड पे फोन का पावर बटन और वॉल्यूम कीज हैं। पावर बटन के अंदर ही फोन का फिंगरप्रिंट सेंसर भी मौजूद है। आप इसकी स्पीड यहाँ चेकआउट कर सकते हैं। जबकि नीचे है एक headphone jack, mic, type C port और इसका single bottom firing mono speaker. और अब आ जाओ Display पे, तो बिलो थर्टी थाउजेंड वाले प्राइस पॉइंट के हिसाब से यहाँ स्पेक्स मुझे काफी सॉलिड लग रहे हैं। 6.6 इंचेस का फुल एच डी प्लस यानी कि टेन एटी पी रेजोल्यूशन वाला I P S L C D display है और इसका रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज है। अब यहाँ ऊपर वाली तरफ पुराने जमाने की ड्यू ड्रॉप स्टाइल नॉच दी गई है, यहाँ कोई होल पंच कटआउट नहीं है। और अगर हम बेजल्स की बात करें तो टॉप और साइड बेजल्स खासे चौड़े हैं और चिन तो माशाअल्लाह बहुत ही कुशादा है। लेकिन अगर हम निट पिकिंग बंद कर दें तो इस Display के कोर स्पेक्स यानी कि स्क्रीन रेजोल्यूशन और रिफ्रेश रेट दोनों ही मेरी नज़र में अच्छे हैं। मुझे पर्सनली 90 और 120 हर्ट्ज में डेली यूसेज में इतना ज़्यादा फर्क नहीं महसूस होता और इसकी प्लस साइड ये होती है कि आपकी बैटरी थोड़ी सी सेव हो जाती है और आपको एक डाइट या फिर लाइट किस्म का हाई रिफ्रेश रेट एक्सपीरियंस भी मिल जाता है। यहाँ एक छोटा कॉम्प्रोमाइज ये है कि फोन वाइडवाइन एल थ्री की सर्टिफिकेशन के साथ है, मतलब है कि नेटफ्लिक्स और अमेजॉन प्राइम वीडियो जैसी ऐप्स इस फोन पे फोर एटी पी में कंटेंट दिखाएंगी, लेकिन इसका यूट्यूब और फेसबुक जैसी ऐप्स पे कोई असर नहीं होता, वो फुल रेजोल्यूशन में ही वीडियोस दिखाएंगी। All in all I think तीस हजार के अंदर अंदर प्राइस में ये Display अच्छा है। तो दोस्तों अब बात करेंगे इन कैमरास की, और यहाँ आपको प्राइस को देखते हुए अगेन अपनी एक्सपेक्टेशंस को थोड़ा मैनेज करके रखना पड़ेगा। यहाँ बैक पे एक ट्रिपल कैमरा सेटअप है जहाँ 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है विद एफ वन पॉइंट एट एपर्चर। यहाँ आप इस कैमरा के कुछ सैंपल्स भी देख सकते हैं। मेरी एडवाइस होगी कि इस कैमरा के साथ आप एंट्री लेवल परफॉर्मेंस ही एक्सपेक्ट कीजिएगा। साथ में दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो और डेप्थ सेंसर्स हैं। बैक कैमरा की maximum video recording resolution ten eighty P at thirty frames per second है, जबकि आगे वाली तरफ 8 मेगापिक्सल का again entry level selfie shooter है और आगे भी maximum video recording resolution ten eighty P at thirty frames per second रखा गया है। दोस्तों अब आगे बढ़ के बात करते हैं ZTE Blade V50 Design की चिपसेट कॉन्फ़िगरेशन पे, और यहाँ हमें बिल्कुल एंट्री लेवल कॉन्फ़िगरेशन मिलती है। यूनिसॉक का टाइगर टी सिक्स जीरो सिक्स चिपसेट है, साथ में माली जी फिफ्टी सेवन जी पी यू है। अब यहाँ रैम काफ़ी ज़्यादा है, आठ जी बी रैम है और साथ में दस जी बी से आप उसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं। और यहाँ स्टोरेज भी बहुत ज़्यादा दी गई है क्योंकि दो सौ छप्पन जी बी बिल्ट इन स्टोरेज है। नॉर्मली हम ऐसे बजट प्राइस पॉइंट्स पे इतनी ज़्यादा रैम और स्टोरेज नहीं देखते। अब ये है E M M C five point one storage, तो जैसे जैसे ये फ़ोन भरता चला जाएगा तो इसकी स्पीड भी आप देखेंगे थोड़ी कम होती जाएगी, लेकिन ये चीज़ कम स्टोरेज में ज़्यादा तंग करती है। जिन फ़ोन्स में बत्तीस जी बी या चौंसठ जी बी टाइप की स्टोरेज हो वहाँ ये ज़्यादा तंग करती है, लेकिन दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज होती इतनी ज़्यादा है कि इसको भरते भरते काफ़ी टाइम लग जाता है। और बाय the way इस फोन में एक्सपेंशन के भी ऑप्शंस हैं, तो फुल ड्यूल सिम सपोर्ट है, मतलब कि आप इस फोन में दो सिम्स के साथ एक dedicated micro S D card slot है।
अब ये यूनिसॉक के टाइगर चिप्स बिल्कुल ही एंट्री लेवल के चिपसेट्स होते हैं, हमें बजट फोन्स में दिखते हैं और इस टी सिक्स ज़ीरो सिक्स का कुछ हद तक मुवाजना हीलियो जी एटी फाइव के साथ किया जा सकता है। परफॉर्मेंस वाइज ये चिप जी थर्टी सिक्स और जी एटी फाइव के बीच में कहीं फॉल करता है, लेकिन जहन में रहे कि ये चिपसेट गेमिंग के लिए डिजाइन नहीं है, बहुत ही लो पावर्ड से चिपसेट है। अट्ठाईस हज़ार वाले प्राइस पॉइंट पे मैं इसे बेस्ट इन क्लास तो नहीं कहूँगा, लेकिन मेरी नज़र में काफ़ी मुनासिब है। मेरा ख्याल है कि वो लोग जिन्हें अपने फ़ोन पे सिर्फ डे टू डे किस्म की चीज़ें करनी है, सोशल मीडिया ऐप्स चलानी है, व्हाट्सएप इस्तेमाल करना है, मूवीज़ और वीडियोस देखनी है, उनके लिए ये चिपसेट ठीक रहेगा। शायद इधर उधर थोड़ा झटके वटके आपको महसूस हो, लेकिन ओवरऑल मुझे नहीं लगता कोई इश्यूज होंगे। कैजुअल गेमिंग भी ये फ़ोन कुछ हद तक बर्दाश्त कर लेगा। अगर सीरियस गेमिंग करनी है तो भैया ZTE के दूसरे बहुत ही तगड़े किस्म के फ़ोन इस वक्त आपको मार्केट से मिल जाएंगे। Interface की बात करें तो यहाँ एंड्रॉयड थर्टीन है जिसपे ZTE की माई ओ एस लगी हुई है, जो कि ZTE की अपनी कस्टम स्किन है। मैं खुद इसे पहली बार इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मेरे पास यहाँ कोई ज़्यादा इंसाइट्स नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि यहाँ गूगल का डायलर है, तो जासूसी भाइयों के लिए थोड़ी बैड न्यूज़ है, फ़ोन में कोई बिल्ट इन कॉल रिकॉर्डर मौजूद नहीं है। और दोस्तों यहाँ बात करेंगे इस फ़ोन के एक और इम्पॉर्टेंट सेलिंग पॉइंट पे, और वो है इसके बैटरी और Charging सेटअप। तो इस पूरे एक्सपीरियंस को पावर करने के लिए ZTE Blade V50 design में 5000 मिली एम्प आवर की बड़ी बैटरी है, लेकिन जहां इस अट्ठाईस उनतीस हज़ार वाले प्राइस पॉइंट पे ज्यादातर फोन्स इस वक्त आपको 18 वाट की Charging देंगे, वहां ये ZTE Blade V50 design साढ़े बाईस वाट की फास्ट Charging देता है। फुल बैटरी के साथ मेरा ख्याल है ज्यादातर लोगों का एक दिन तो बहुत ही आराम से निकलेगा, लाइट यूसेज में डेढ़ से दो दिन भी निकल सकते हैं। तो दोस्तों अब ZTE officially Pakistan में आ चुका है। इस blade V50 design पे अपनी राय मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा, खासकर उनतीस हजार वाले प्राइस पॉइंट के हिसाब से। मुझे पर्सनली इसकी कुछ चीजें अच्छी लगी हैं, जैसे कि इसकी Glass Back, इसका full H D high refresh rate display और इसकी बड़ी बैटरी और फास्ट Charging। आई विश इस फोन के अंदर प्रोसेसर थोड़ा ज्यादा तगड़ा लगाया गया होता, लेकिन ओवरऑल मेरा ख्याल है बहुत ही पॉजिटिव बात है कि ZTE जैसा ग्लोबल किस्म का ब्रांड Pakistan में अब ऑफिशियली लॉन्च भी हो गया है और इनने यहाँ लोकल मैन्युफैक्चरिंग लगाई है, तो ये फोन्स मेड इन Pakistan है, ये भी मैन्युफैक्चर्ड इन Pakistan है। ऑसम। चैनल पे नए हैं तो हमें सब्सक्राइब और फॉलो करें। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।